Hello friends, welcome to my channel neemas corner और मैं हूं neema. कल मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था कि क्या आप भी यूट्यूबर बनना चाहते हैं, और अगर बनना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपने कल वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिएगा, हो सकता है वो आपके लिए भी यूजफुल हो। उस वीडियो में 70% कमेंट्स जो मुझे मिले ना, वो यही मिले कि मैडम आप कितना कमाती हो मंथली, पहले ये बता दो, या कितने व्यूज पे कितने पैसे हमें मिलते हैं ये आप मुझे बता दो। तो चलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ पर थाउजेंड व्यू पे आप कितना कमा सकते हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगी कि किन बातों पे डिपेंड करता है आपकी इनकम का और किन बातों पे बिल्कुल डिपेंड नहीं करता है। मतलब कुछ लोग सोचते हैं कि लाइक डिसलाइक के भी पैसे मिलते हैं, सब्सक्राइब करने के भी पैसे मिलते हैं, तो क्या ये बातें सच हैं या सिर्फ ये हम लोग सोचते ही रहते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कुछ सच बातें और आपके साथ शेयर करती हूँ कि पर थाउजेंड व्यू पे मुझे कितने पैसे मिलते हैं। सबसे पहली चीज जो डिपेंड होती है वो ये होती है कि आपके थाउजेंड अगर व्यूज हैं तो उसमें से कितनी बार उसमें ऐड आया है। ऐसा नहीं होता है कि हजार व्यूज अगर आपके चैनल पे आए हैं तो उसमें हजार के हजार बार ऐड आए होंगे, क्योंकि यूट्यूबर को इनकम ऐड से ही मिलती है, उसे कोई सैलरी यूट्यूब नहीं दे रहा है। हम वीडियो बनाते हैं, अगर उससे पहले ऐड आता है तो हमें ऐड से पेमेंट मिलती है। अब डिपेंड करता है भाई ऐड की लेंथ कितनी है। अगर स्किपेबल ऐड है तो हम हर कोई स्किप कर देता है, तो स्किपेबल ऐड है, अनस्किपेबल ऐड है, लंबा ऐड है, छोटा ऐड है, कितनी बार ऐड आया है वीडियो में, ये डिपेंड करता है। कुछ यूट्यूबर्स आपने देखे होंगे जबरदस्ती की 10-10 15-15 मिनट की वीडियोस बनती है और हम सोचते रहते हैं यार ये इतनी लंबी वीडियो क्यों बनाते हैं। देखिए क्या होता है ना, जो लंबी वीडियोस होती है ना उनमें ऑप्शन होता है मल्टीपल ऐड का। तो अगली बार आप भी अगर कोई ऐसा यूट्यूबर की वीडियो देख रहे हैं जो आप सोच रहे हैं कि यार इतनी लंबी वीडियो बनाने की तो जरूरत नहीं थी, तो हो सकता है आपको लग रहा है कि जरूरत नहीं थी, बट वो सिर्फ मल्टीपल ऐड आए इस चक्कर में ही वीडियो जबरदस्ती की लंबी बनाई गई है। 10 मिनट से ऊपर की अगर आप वीडियो बनाते हो तो आप उसमें मल्टीपल एड्स लगा सकते हो, ये आपको ऑप्शन दिया जाता है। तो ऐड आया है कि नहीं, किस टाइप का ऐड आया है और वीडियो में कितनी बार ऐड आया है, ये तीन चीज तो मेन होती है। अब भाई कई लोग बोलते हैं कि भाई हमारी वीडियो तो है बट उसमें ऐड नहीं आ रहा, तो उसका आपको जीरो पेमेंट मिलेगा। अगर आपके चैनल की मोनेटाइजेशन नहीं हुई है, सिर्फ आप वीडियो बना रहे हैं बना रहे हैं बट वो अभी तक यूट्यूब ने अप्रूव नहीं किया है, आपके टारगेट पूरे नहीं हुए हैं, तो आपको जीरो पेमेंट मिलेगा। मतलब मैं आपको एक चीज समझाना चाहती हूँ कि जो पेमेंट होता है वो ऐड से मिलता है, यूट्यूब से मुझे कोई सैलरी नहीं मिलती है। अब बात करती हूँ कंट्री की। भाई हाँ, यूके यूएस कुछ ऐसी कंट्रीज होती है जिनसे ज्यादा पेमेंट होती है। मतलब अगर आपकी वीडियोस वहां देखी जा रही हैं तो समझ लीजिए आपको ज्यादा पेमेंट आएगा। बट क्योंकि हम भाई हिंदी में वीडियो बनाते हैं तो हमारी वीडियो ऐसी ही जगह देखी जाती है जहाँ पे हिंदी समझ में आए। अब यूके यूएस में तो इतने लोग हैं नहीं जो मेरी वीडियो को देखेंगे, मेरी वीडियो को समझ पाएंगे, तो हमें बहुत छोटा ऑडियंस वहाँ से मिलता है। सारा ज़्यादातर ऑडियंस हमारा होता है इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, मतलब आसपास के देशों का, तो हमें मिलती है उस हिसाब से इनकम। तो कई कंट्रीज पे भी डिपेंड करता है कि आपको कहाँ से ज़्यादा पेमेंट मिलेगी और कहाँ से कम पेमेंट मिलेगी। अब बात करती हूँ भाई जो लोग समझते हैं। भाई लोगों को लगता है कि लाइक और डिसलाइक के भी पैसे मिलते हैं, क्योंकि हम लोग बार बार आपको बोलते हैं भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना। देखिए लाइक और सब्सक्राइब के ना तो मुझे कोई पैसे मिलते हैं, ना ये कहीं से कहीं तक काउंट होता है, बट ये मुझे सिर्फ अप्रिशिएशन मिलता है इससे जब आप लोग लाइक करते हैं वीडियो को, कमेंट करते हैं, तारीफ करते हैं, कोई क्वेश्चन पूछते हैं जिसका मैं जवाब दे पाती हूँ, तो ये मेरे को अप्रिशिएशन मिलता है। लाइक करने से या सब्सक्राइब करने से ना तो आपकी जेब से कुछ जाएगा ना मेरी जेब में कुछ आएगा, बट हाँ ये एक बॉन्डिंग की तरह होता है कि भाई स्ट्रांग हो रही है हम लोगों की बॉन्डिंग, ऐसा हमें फील होता है। इसलिए हम लोग बोलते हैं भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है आप लोगों के लिए, तो मैं आज भी आपसे बोलती हूँ कि भाई प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इससे आपकी जेब से कोई पैसा नहीं जाएगा और ना ही मेरी जेब में कोई पैसा आएगा। बट हाँ मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भाई मेरे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं, मेरी फैमिली बढ़ती है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। चलिए अब बात करती हूँ पेमेंट की। भाई अगर आपकी भी ऑडियंस इंडिया या इंडिया के आसपास के देशों की है ना, तो मैं आपको बताती हूँ एक ऑन एन एवरेज आपको 5000 व्यूज पे एक डॉलर की पेमेंट आती है। मैं ऑन एन एवरेज बता रही हूँ आपको 5000 व्यूज पे आपको एक डॉलर की पेमेंट आती है। एक डॉलर कितने का होता है पता है ना आपको? सिक्सटी नाइन सेवेंटी रुपीज का। तो अब आप खुद हिसाब लगा लीजिए कि 1000 व्यूज पे कितनी पेमेंट आती होगी। तो ऐसा नहीं है कि यूट्यूबर को बहुत ज़्यादा पेमेंट मिलती है और कोई सैलरी हमें नहीं मिलती है, तो इसीलिए हर यूट्यूबर बहुत मेहनत करता है अपने व्यूज़ पाने के लिए। तो अब आप खुद ही हिसाब लगा सकते हैं भाई जब 5000 व्यूज़ पे एक डॉलर मिलता है तो 1000 व्यूज़ पे कितने डॉलर मिलते होंगे, खुद ही हिसाब लगा लीजिए। एक डॉलर होता है सिक्सटी नाइन सेवेंटी रुपीज़ का, तो आप समझ सकते हैं कि कितना मैं कमाती हूँ। अब आप खुद हिसाब लगा लीजिए। चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही। अगर आप इससे रिलेटेड और कुछ और भी जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। Thank you, thanks for watching.